अक्टूबर 2024 में सोयाबीन के भाव क्या रहेंगे? आने वाले दिनों में सोयाबीन के दामों में कितनी तेजी आ सकती है? किसान भाइयों को अब क्या करना चाहिए? सोयाबीन बेचनी चाहिए या फिर स्टॉक करनी चाहिए? नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का Aaj ka Bazar Bhav यूट्यूब चैनल पर। किसान भाइयों, जैसा कि आप देख रहे हैं, लगातार सोयाबीन के दामों में हलचल तेज हो गई है और किसान भाइयों के चेहरों पर वापस मुस्कान लौट आई है। वहीं आपको बता दें, यदि आप भी सोयाबीन किसान है तो आपके लिए बड़ी खबर है, आप सभी इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। वहीं रोजाना सोयाबीन के ताजा भाव पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर देना। साथ ही वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने किसान साथियों के साथ शेयर करना। किसान भाइयों, आपको बता दें, पिछले कुछ दिनों से हमारे सोयाबीन के किसान बहुत ज्यादा परेशान थे, क्योंकि उनको सोयाबीन का सही दाम नहीं मिल रहा था। सोयाबीन का जो लागत मूल्य है वो उनको नहीं मिल रहा था, इसीलिए हमारे किसान भाई दुखी हो गए थे। लेकिन फिर किसान भाइयों ने एक मुहिम चलाई, सोयाबीन के दाम छह हजार रूपए हों। और आपको बता दें, सरकार ने अपने घुटने टेक दिए। जो सोयाबीन एमएसपी भाव से नीचे बिक रही थी, उसी में सरकार ने कहा कि अब सोयाबीन एमएसपी भाव पर खरीदी जाएगी। जी हां, आपको बता दें कि अब सरकार ने भी कह दिया है कि सोयाबीन एमएसपी भाव पर खरीदी जाएगी। और इसके बाद देखा जाए तो मंडी में लगातार सुधार आने लगा है, सोयाबीन के दामों में फिर से तेजी का दौर बन रहा है। ऐसे में आप सभी के बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं, क्या अक्टूबर तक सोयाबीन के दामों में तेजी आएगी? तो किसान भाइयों, आपको बता दें, अभी तक सोयाबीन के भाव लास्ट मंडी अड़तालीस सौ रुपए तक पहुंच गए थे। वहीं जानकारों का कहना है, यदि किसान भाई ढीले ना पड़े और उनकी मांग बरकरार रही छह हजार रुपए, तो आने वाले यानी अक्टूबर महीने में सोयाबीन के भाव पाँच हजार रुपए से ऊपर ही बिकेंगे। जी हाँ, वो बावन सौ हो सकते हैं, पचपन सौ हो सकते हैं, अट्ठावन सौ हो सकते हैं और छह हजार भी हो सकते हैं। इसलिए इसमें किसानों का विशेष योगदान रहा है और किसान भाई अभी भी ढीले न पड़े, उनका जो नारा था छह हजार पार, उस पर डटे रहें।